कैसे हैं आप दोस्तों, मैं हूं कबीर। दोस्तों realme ने एक बिल्कुल लेटेस्ट फ़ोन लॉन्च कर दिया Realme N63। इससे पहले फ़ोन आता था ये realme का narzo N53। तो दोस्तों दोनों फ़ोनों की प्राइसिंग वगैरह में काफ़ी कम प्राइस का डिफरेंट है। साढ़े आठ हज़ार रुपये का सिक्सटी थ्री narzo और फिफ्टी थ्री narzo ये कॉस्ट करता है नौ हज़ार रुपये का। देखेंगे इन दोनों में से कौन सा फ़ोन ज़्यादा बेहतर है और पहले के मुकाबले में क्या कुछ चेंज किया realme ने narzo सीरीज़ के अंदर अपनी, ये भी देखेंगे। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो दोस्तों एंड तक देखिएगा और चैनल पर नए हैं तो आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियोस आप तक आती रहें। तो सबसे पहले अनबॉक्स कर लेते हैं इसका पहली वाली सीरीज N53। देखते हैं क्या कुछ मिलता है नौ हज़ार रुपये में और पहले क्या क्या सामान आता है साथ में। तो ऊपर रखा हुआ है कि मिनी बॉक्स, अंदर की तरफ है सिम इजेक्टर टूल, कुछ यूजर मैनुअल पढ़ने के लिए, और एक मिलता है ट्रांसपेरेंट सा कवर। ये ब्लैक कलर का कवर है तो ये पीला वगैरह तो जल्दी नहीं पड़ेगा क्योंकि इसकी क्वालिटी आपको काफ़ी बढ़िया मिलेगी। ब्लैक शेड के साथ ट्रांसपेरेंट कवर दिया हुआ है। फिर मिलता है हमारा फ़ोन रखा हुआ गोल्डन कलर में हमने इसको मंगाया है। डिटेल लोग इसका बाद में देखेंगे। उसके बाद दोस्तों एक केबल मिलती है type C to USB connectivity के साथ। क्वालिटी वगैरह इसकी काफ़ी बढ़िया मिलेगी, काफ़ी fast charging केबल है और लेंथ वगैरह भी आपको ज़्यादा बढ़िया मिलेगी। यहाँ पे बात करें अडेप्टर की तो 33 वाट का आपको सुपर वुक अडेप्टर मिलता है। पहले ये नौ हज़ार रुपये की रेंज में इतना fast charger आना इंपॉसिबल था, लेकिन narzo सीरीज़ में ये चीज़ पॉसिबल हो गई और दस हज़ार रुपये के अंदर थर्टी थ्री वाट की fast charging मिली। देख लेते हैं अगर आप पाँच सौ रुपये कम खर्च करेंगे तो आपको narzo n63 में क्या कुछ मिलता है। ये और एक लेटेस्ट सीरीज़ भी हो जाती है। एक मिलता है ऊपर की तरफ ये मिनी बॉक्स, इसमें सिक्स मंथ्स की एक्स्ट्रा वारंटी मिलेगी अगर आप स्कैन करेंगे। अंदर की तरफ मिलता है सिम इजेक्टर टूल, कुछ यूजर मैनुअल पढ़ने के लिए, और एक ये ट्रांसपेरेंट सा कवर। ये ब्लैक शेड में नहीं है, क्रिस्टल क्लियर आपको ट्रांसपेरेंट कवर मिलेगा। उसके बाद रखा मिलता है हमारा फ़ोन, पर्पल कलर में हमने इसको मंगाया, डिटेल लोग इसका बाद में देखेंगे। फिर मिलती है data cable type C to USB connectivity के साथ है। इसके अंदर भी आपको क्वालिटी काफ़ी सही मिलेगी और ये fast charging केबल और लेंथ वगैरह भी काफ़ी बढ़िया है। फिर मिलता रखा हुआ हमें इसका अडेप्टर, 45 वाट का fast charging के साथ अडेप्टर है। तो ये ये चेंजेस मिलेंगे हमें। पहले 33 वाट का आता था और 45 वाट का, तो यहाँ पे हमें थोड़ा सा अपग्रेड देखने को मिलता है सुपर वुक की ब्रांडिंग के साथ। चार्जिंग के अंदर तो दोस्तों काफ़ी बढ़िया ही है, पहले 33 वाट का लेकर आया, 45 वाट का लिया है, तो काफ़ी बढ़िया सी चीज़ है ये। लुक की बात करें डिज़ाइन की तो यहाँ पे ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं मिलेंगे आपको। कैमरे का मॉड्यूल वही है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा मॉड्यूल का साइज़ बड़ा कर दिया। कैमरे की डिज़ाइनिंग वगैरह काफ़ी बड़ी कर दी पहले के मुकाबले। पहले भी आपको दो कैमरे एक फ्लैश लाइट के साथ मिलता था और अभी भी आपको सेम चीज़ मिलती है। कलर्स वगैरह दोस्तों पहले भी बहुत अट्रैक्टिव था गोल्डन कलर, और अब ये पर्पल कलर में लॉन्च कर दिया गया है। उसके अलावा प्लास्टिक का डिज़ाइन मिलेगा आपको, स्क्रैचेस वगैरह आने के काफ़ी चांसेस है दोनों के बैक पे। I P fifty four rating के साथ आता है हमारा narzo n63 और N53 जो है इसके अंदर आपको कोई रेटिंग वगैरह नहीं मिलती थी। वेट वगैरह की बात करें तो ये पहले थोड़ा हल्का हुआ करता था 182 ग्राम का, लेकिन अब थोड़ा सा हैवी हो गया 189 ग्राम का, तो यहाँ थोड़ा सा हमें फ़र्क देखने को मिलेगा। इसके अलावा सिमलेस वगैरह की बात करें तो वो आपको सेम मिलेगी पहले भी और अब भी। तो दोनों फ़ोनों की इन हैंड फील काफ़ी बढ़िया दी गई है यहाँ पे। उसी के साथ पीछे फिंगरप्रिंट वगैरह के इश्यूज आपको दोनों फ़ोनों में देखने को नहीं मिलेंगे। वैसे मुझे यहाँ पे गोल्डन कलर थोड़ा सा अच्छा लग रहा है और मॉड्यूल यहाँ पे N63 का। आपको इन दोनों में से किसका बैक डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से यहाँ पे यूजर इंटरफेस दिया गया है, ऐप ड्रॉयर वगैरह दिया गया है। यहाँ पे एप्लीकेशंस के जो डिजाइनिंग वगैरह है यहाँ पे हमें चेंजेस देखने को मिलेंगे। स्क्वायर लुक में दे दिए गए, पहले के मुकाबले काफ़ी बड़े आइकन वगैरह भी कर दिए और इनकी जो डिस्प्ले डिजाइनिंग है वो एक जैसी है। पहले भी नॉच वाला डिज़ाइन था और अब भी नॉच वाला डिज़ाइन है। कुछ इस तरीके से आपको एन थ्री की पिक्चर क्वालिटी मिलेगी। कलर्स वगैरह इसके अंदर काफ़ी बढ़िया आ रहे हैं। इस फोन के अंदर आपको I P S L C D display मिलेगा 6.74 इंचेस का, उसी के साथ 260 पी पी आई मिलेंगे और जो पीक ब्राइटनेस मिलेगी 560 निट्स की मिलेगी। यहाँ पे फुल एच डी प्लस का सपोर्ट नहीं मिलेगा, खाली एच डी प्लस का सपोर्ट मिल रहा है। तो ये काफ़ी डिसअपॉइंटिंग चीज़ है पहले के मुकाबले। इसके पहले जो वर्जन थे उसके अंदर हमें फुल एच डी प्लस वगैरह का सपोर्ट भी देखने को मिलता था। तो कलर्स वगैरह के हिसाब से तो ठीक है, लेकिन यहाँ शेडो वगैरह का इशू काफ़ी ज़्यादा इस फोन के अंदर। यह है दोस्तों realme का narzo N53 की पिक्चर क्वालिटी। इसके अंदर भी आपको I P S L C D display मिलेगी, 6.74 इंच का डिस्प्ले साइज है। डिस्प्ले साइज दोनों फ़ोनों में बिल्कुल एक जैसा है, लेकिन यहाँ पे इस फोन के अंदर फुल एच डी प्लस का सपोर्ट मिलता है, जबकि एन सिक्सटी थ्री के अंदर एच डी प्लस का सपोर्ट मिलता था। तो ये चीज़ इसके अंदर ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है और पी पी I three ninety मिल जाते हैं, ये भी एक बढ़िया एडवांटेज मिलेगी। लेकिन ये आपको ब्राइटनेस निट्स वगैरह थोड़े कम मिलते हैं एन सिक्सटी थ्री के कंपेयर में, 450 मिलते हैं, उसमें 560 थे। तो यहाँ पे सेटिंग में चल के इन दोनों के रिफ्रेश रेट वगैरह भी चेक कर लेते हैं। तो दोनों ही फ़ोनों में 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलेगा, इसके अंदर कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिले। वैसे मैं डिस्प्ले क्वालिटी की बात करूँ तो मुझे यहाँ पे एन फिफ्टी थ्री की डिस्प्ले क्वालिटी ज़्यादा अच्छी लगी इसके नए वाले वर्जन के कंपेयर में। कंप्लीट फिजिकली लुक की बात करें तो नीचे की तरफ स्पीकर मिलेंगे, टाइप सी पोर्ट, एक माइक और थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक मिलेगा। ये सारी चीज़ें पहले के मुकाबले सेम है, कोई चेंजेस वगैरह नहीं मिलेंगे। ऊपर की साइड बिल्कुल प्लेन दी गई है, कोई नॉइस कैंसिलेशन माइक वगैरह या एडिशनल स्पीकर नहीं दिया गया। राइट साइड पे on off button, volume control keys और फिंगरप्रिंट सेंसर मिलेंगे। और लेफ्ट साइड पे मिलेगा यहाँ पे हमें सिम लगाने का स्पेस। इन दोनों फोनों में आप सिम के साथ एक मेमोरी कार्ड भी लगा सकते हैं। ये नॉन हाइब्रिड फ़ोन है, तो फिजिकली लुक में तो हमें कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलते इन दोनों ही फ़ोनों में, बिल्कुल एक जैसी फिजिकली लुक है। पहले भी और अब भी कोई ज़्यादा बड़ा अपडेट नहीं दिया गया। स्टोरेज की बात करें तो दोनों ही फ़ोन सिक्सटी फोर जी स्टोरेज के साथ है, जिसके अंदर लगभग हमें सत्रह जी बी के आसपास कटके मिलती है। तो यूज़ करने के लिए दोनों फ़ोनों में काफ़ी बढ़िया स्टोरेज मिल जाती है। फोर जी बी रैम है इन दोनों ही फ़ोनों के अंदर और फोर जी बी आप चाहें तो वर्चुअली बढ़ा सकते हैं, ये ऑप्शन भी दिया गया है। तो टोटल जो आपको रैम की परफॉर्मेंस मिलने वाली है वो एट जी बी मिलने वाली है। तो रैम और स्टोरेज के अंदर कोई भी चेंजेस नहीं किया गया, कोई भी अपडेट्स हमें देखने को नहीं मिले। तो एक साल के बाद फ़ोन लॉन्च हुआ है, उसके बाद भी लगभग सेम सी स्पेसिफिकेशन इस फ़ोन के अंदर। यहाँ पे बात करें सॉफ्टवेयर वगैरह की तो यूज़र इंटरफेस में थोड़ा सा फ़र्क है और एंड्रॉयड वर्जन आपको लेटेस्ट मिलेगा फोर्टीन एन सिक्सटी थ्री में और थर्टीन मिलेगा एन फिफ्टी थ्री में। तो यहाँ पे लेटेस्ट तो सॉफ्टवेयर आपको एन सिक्सटी थ्री में ही मिलेगा, एंड्रॉइड का लेटेस्ट वर्जन वगैरह मिल रहा है। लेकिन जो आपको ऐप्स वगैरह की स्पीड वगैरह वो भी चेक कर लेते हैं कैसी मिलती है। तो यहाँ पे मैंने क्रोम खोला है तो यहाँ पे जल्दी ओपन एन फिफ्टी थ्री में हो गया और यहाँ पे मैसेज वगैरह भी जल्दी ओपन एन फिफ्टी थ्री में हो गया, जबकि N sixty three latest version है, लेकिन फिर भी यहाँ थोड़ा डिले वगैरह देखने को मिल रहा है। गेमिंग वगैरह के हिसाब से देखेंगे तो दोस्तों दोनों फ़ोनों के अंदर आप ज़्यादा हैवी गेमिंग वगैरह नहीं कर सकते। यहाँ पे हैंगिंग या लैगिंग की इशू देखने को मिल जाएंगे, उसी के साथ ही हीटिंग वगैरह भी थोड़े इशूज़ देखने को मिल जाएंगे इन दोनों ही फ़ोनों में। यहाँ पे बात करें इनके प्रोसेसर की तो प्रोसेसर के अंदर भी आपको कोई भी अपडेट नहीं देखने को मिलता। दोनों ही फ़ोनों में हमें यूनिसॉक का टी सिक्स हंड्रेड ट्वेल्व प्रोसेसर देखने को मिलेगा। इसकी परफॉर्मेंस वगैरह तो ठीक है, लेकिन यहाँ पे आपको अगर मेजर गेमिंग वगैरह करनी है, हैवी गेमिंग वगैरह, तो इसके लिए तो ये प्रोसेसर इतना बढ़िया नहीं है। लेकिन अगर आप एक जनरल यूज़र है, ज़्यादा हैवी गेमिंग वगैरह नहीं करते, जनरली यूज़ करते हैं फ़ोन को, जैसे सोशल मीडिया या फिर ऑफिस वगैरह के काम में लेते हैं, मैप्स वगैरह यूज़ करने के, उस हिसाब को आपको दोनों फ़ोनों में परफॉर्मेंस आपको काफ़ी सही मिलेगी। बैटरी की बात करें तो फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी है दोनों ही फ़ोनों में। यहाँ पर ज़्यादा fast charger दिया गया एन सिक्सटी थ्री में।
लेकिन इन दोनों फ़ोनों में एक कमी आपको देखने को मिलेगी, फोर जी कनेक्टिविटी के साथ आते हैं, फाइव जी फ़ोन नहीं है। एन फिफ्टी थ्री भी फोर जी फ़ोन था और अब जो लेटेस्ट फ़ोन लॉन्च हुआ एन सिक्सटी थ्री ये भी फोर जी फ़ोन है, तो ये ड्रॉबैक देखने को मिलेगा। कैमरे की बात करें तो 50 मेगापिक्सल का डुअल कैमरा मिल जाएगा आपको, एक फ्लैश लाइट के साथ दिया गया है। मॉड्यूल डिजाइनिंग वगैरह भी काफ़ी बढ़िया दी गई है इसकी। और फ्रंट कैमरे की बात करें तो 8 मेगापिक्सल का मिलेगा। यहाँ पे हम बात करें इसकी पिक्चर क्वालिटी वगैरह वो भी आगे चेक कर लेंगे। इसके पिछले वेरिएंट एन फिफ्टी थ्री में भी आपको 50 मेगापिक्सल का डुअल कैमरा मिलता है और फ्रंट कैमरा 8 मेगापिक्सल का। तो मेगापिक्सल्स वगैरह में कोई भी चेंजेस नहीं किए गए इस अपडेट सीरीज़ के अंदर। पिक्चर क्वालिटी वगैरह भी चेक कर लेते हैं, यहाँ पे मोड्स वगैरह भी दिए हुए हैं, वो भी आपको दोनों फ़ोनों में लगभग एक जैसे ही मिलेंगे, कोई ज़्यादा बड़ा चेंजेस नहीं मिलेगा। 50 मेगापिक्सल का मोड मिलेगा, स्लो मोशन और यहाँ पे पैरानोमा वगैरह का भी ऑप्शन मिल जाएगा। कुछ इस तरीके से दोस्तों इन दोनों फ़ोनों की आपको पिक्चर क्वालिटी वगैरह मिलेगी। कैमरे के हिसाब से अगर आप फ़ोन देख रहे हैं तो दोनों फ़ोनों में आपको काफ़ी सही मिलेगा, लेकिन कलर्स वगैरह जो है और पिक्चर की क्वालिटी वगैरह एन सिक्सटी थ्री में ज़्यादा बढ़िया मिलेगी एन फिफ्टी थ्री के कंपेयर में। एन फिफ्टी थ्री के अंदर आपको कलर्स वगैरह थोड़े से फीके देखने को मिल जाएंगे, इतनी ज़्यादा ब्राइटनेस वगैरह नहीं है। लेकिन एन सिक्सटी थ्री का कैमरे ने काफ़ी बढ़िया इन्हेंस किया पिक्चर क्वालिटी को और काफ़ी बढ़िया कंट्रास्ट के साथ फोटोज़ दिए हैं। तो अगर आप कैमरे के लिए फ़ोन देख रहे हैं इन दोनों में से तो एन सिक्सटी थ्री ज़्यादा बेहतर रहेगा। उसके अलावा एन सिक्सटी थ्री में आपको नई चीज़ ये मिलेगी, एक तो इसके साथ अडॉप्टर काफ़ी बढ़िया दिया गया है 45 वाट का, जो आज से पहले इस प्राइस रेंज के अंदर आना काफ़ी मुश्किल था, लगभग किसी भी फ़ोन में नहीं है इस फ़ोन के अलावा। एक कमी भी मुझे देखने को मिली, इस प्राइस रेंज के अंदर फाइव जी फ़ोन आना चाहिए था ये, लेकिन ये फोर जी फ़ोन है, तो एक इसके अंदर मेजर कमी लगी। प्राइसिंग वगैरह की बात करें तो आठ हज़ार पाँच सौ रुपये का एन सिक्सटी थ्री, इस पर पाँच सौ का डिस्काउंट चल रहा है तो आठ हज़ार रुपये का कॉस्ट करता है। और एन फिफ्टी थ्री पर अभी कोई डिस्काउंट वगैरह नहीं चल रहा तो ये नौ हज़ार रुपये कॉस्ट करता है। तो अब अगर आप आठ हज़ार या नौ हज़ार रुपये के बजट में फ़ोन देख रहे हैं तो एन सिक्सटी थ्री या एन फिफ्टी थ्री को छोड़ दें, ये अभी वैसे मार्केट में आ रहा है, लेकिन ये अवॉइड करें, आप लेटेस्ट वर्जन लें। आपको दोस्तों वैसे इन दोनों फ़ोनों में से कौन सा फ़ोन ज़्यादा अच्छा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियोस आप तक आती रहें। और आप इनका कंपेरिजन अगर देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा। मैं मिलता हूं दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में अगली अनबॉक्सिंग या कंपेरिजन के साथ।